ये गाईज वाट सब तो आज बात करने वाड़े हैं रोयल इंफिल्ड बुलिट थिफ्टी नेक जिनेशन की मिडल वेरिंट जो की स्टेंडर्ड और स्टेंडर्ड मरून कलर आप देख रहे हो डिटिललन बात करेंगे इस बाइक की बारे में कैया कुछ आपको फीचर देखनें को मिलते हैं क्यों आपको ये लेनी चाहिए पहले तो चार तरफ से लोगो देख लो बाइक का कितना शांदार लग रही है और काफी लोग इसको बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे है और पुलिट थ्रिप्टिया पे लिखा गया है जो कि काफी शांदार लग रहा है और यह इंजन देख लो भाई जे स्रीज इंजन आपको रोईल इंफिलिका बिल्कुल नया क्रोम के अंदर आपको देखने में मिलता है रियर से लुक देख लीजिए बाई की कितनी शांदार लग रही है सिंगल सीट के साथ हैंड पेंटेड लाइन आपको मिलती है तो यह ओल्ड बुलेट जो आपकी CI बुलेट आती थी उसमें भी ऐसा कलर आतात और काफी लोग मोडिफाई भी करते थे इस कलर को इस पिसलिए अपने कभीर सिंग मुवी के अंदर देखा होगा तो इस कलर की काफी डिमांड थी भाई और काफी लोग पसंद करते थे इसको दो लाग तीस जारपे में आपको इमिडल वेरियंट करता है बुलेट थिरिफ्टी नेक्स जनेरेशन का बुलेट सीरीज के इंदर और यह काफी वेल्यू फोर मनी वेरियंट माना जा रहा है क्योंकि भाई इसके अंदर आपको डिल चनल एबियस भी मिलता है और प्राइज भी दो लाग तीस जार पर रखा गया है बाकी स्वीचिज विगरा आप लोग देखी पा रहे हैं कितने शांदर क्वाल्टी के इस तरफ से भी देख लिजी इंजन वेगरा 350 CC का बिल्कुल लेटर्स रोयल इंफिल्ड का जैसे इसका आपको इंजन देखने को मिलता है जो कि आपको 20.2 BSP की पावर निकार के देता है 27 Nm के टॉर्क के साथ और अराम से इस बाइक से आप 35 तक का मायलेज अचीव कर सकते यगर आप इसको बड़ी हैसे राइडी करते हो तो और 13 लिटर का बड़ा फ्यूल टैंक आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा एक बार टैंक फूल कराने के बाद लग बग 500 किलमेटर की रेंज आपको मिल जाती है 120 तक के आपको मैक्सिमम टॉप स्पीड इस बा के साथ suspension system देखने को मिलेगा तो suspension काफी शांदार है front में 300mm की disc brake मिलती है और rear में आपको 217mm की disc brake जो है देखने को मिलेगी dual channel ABS इस बाइक के अंदर आपको देखने को मिलेगा dual disc brake आती है और 13 लिटर का आपको बड़ा fuel tank मिलता है इस बाइक के अंदर 2 लिटर की रिजर के स साथ फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलजी रोयल इंफिल इस बाइक के अंदर यूज करता है और लुक देख लो भाई कितनी बड़िया लग रही है फ्रंट में हैडलाइट इंडिकेटर्स रीर में टेल लाइट सब कुछ आपको हैलोजन मी मिलता है कोई भी चीज इस के अंदर और यह लोगो देखो भाई कितना शानधार लग रहा कितना प्रीमियम लग रहा है पेंट जो भी काफी बड़िया जो है मुझे लगा इस बाइक के अंदर बाकी अगर हम बात करें तो स्बोक विल्स आते है तो टूब टाइप टायर इस बाइक के अंदर आएंगे इसके अंदर जो है लोई विल्स वगर आपको टॉप विरेंड में नहीं देखने को मिलेंगे से कोई विरेंड ले लो आपको स्पोक विल्स ही मिलेंगे क्योंकि बुलिट भाई एक रेट्रो लुक बाइक है और धियर से देख लो रोईल इंफिल यहां पर लिखा गया है जो की काफी अच्छा लगता है पहले के मुकाबली वेट थोड़ा से बढ़ा दिया गया भाईक का 195 कज यह फिलाल वेट है भाईक का बाकी 2110 mm की बाईक की लंबाई है 785 mm की आपको चोड़ाई मिलती है 1225 mm की आपको हाइट मिलती है 390 mm की आपको वील पेस मिलता है 805 mm की आपको सीट हैट मिलती है 170 mm की आपको ग्राउंड क्लेंस मिलती है तो ग्राउंड क्लेंस भी पहले से बढ़ा दी गई है वेट भी पह थोड़ा सा छोटा लगता है पहले के मुकाबले देखने में और यह क्लासिक थिरिप्टी वाड़ है यह आपको स्वीचिज वगएरा सब कुछ जो है देखने को मिलेंगे यहाँ पर यह पर पहले बुलेट आती थी वैसी आपको जो है लाइन्स देखने को मिलते हैं यही इस की भाई शौबा है बाई की इसी वज़े से लोग इसको लेना जो है पसंद करते हैं तो और रोल काफी बढ़िया जो है बाई कंपनी ने बनाया है मेरे एकोडिंग काफी रिलाइबल बाई का बुलेट आगर आप रोयल इंफिल्ट को आज जानते हो तो उसमें बाहर बुल रहने को मिलेंगे और कंफिटेबल तो ही बाई क्योंकि शीट काफी कंफटेबल है बाकी काफी सौलेड आपको बिल्ड क्वाल्टी वाड़ी बाई जो है ओफर करती है और रीसेल वेल्यू की काफी शांदर आपको देखने को मिलती है किसी भी इस गूरुप का पर मिलते हैं और टूबलेस टायर नहीं मिलते हैं अधरवाइज कोई ज्यादा बड़ा मेजर ड्रोबैक है नहीं किक इस बाइक के इंदर आपको देखने को नहीं मिलती है तो और लिक बड़िया पैकेज आपको बुलिट्ट्रिप्टी के रूप में देखने को मिलता है तो यही था हमारा आज का वीडियो जिसके इंदर मैंने आपको बताया रोईल इन्फिल बुलिट्ट्रिप्टी नेक्स जिनिसन के मिडल विरियन जो कि है स्टेंडर सारी चीजें इस बाइक के बैने में बढ़िया से आपको एक्स्प्लेन कर दी है फिर भी कुछ रहा गया हो कुछ चीज ना समझ मैं है तो आप कमेंट से किसमें पूछ सकते हो